कच्चा पपीता भी देता है सेहत को गजब फायदे पपीता एक ऐसा फल है जो लगबग पूरे साल मिलता है पपीते का सेवन रोजाना किया जाए तो सेहत को अनगिनत फायदे होते हैं ओस्दिये कोनों से बरपूर पपीते का सेवन पाचन को दुरुस्त करता है और पेट को साफ रखता है इसमें मजूद एंजाइन स्टूल पास करने में मदद करते हैं इसका सेवन करने से पेट की सूजन कब्ज और बलोटिंग की प्रेशानी से निजाद मिलती है पाचन से संबंदित बिमारियों का रामबान इलाज है पपीता कच्चा पपीता जिसे पेड़ पर पकने से पहले ही तोड़ा जाता है ये पपीता सेथ के लिए बेतरिन माना जाता है ये कच्चा हरे रंग का फल वजन गटाने से लेकर गावों को बरने तक में असरदार साब नमबर एक पके पपीते की तरह ही कच्चा पपीता भी पेट के रोगों में बेहद फायद्यमंद है ये गैस पेट दर्द और पाचन की समस्याओं में फायद्यमंद होता है और बेतर पाचन तंतर के लिए भी उप्योगी है नमबर दो, कच्चा पपीता गठिया और जोडों की समस्याओं में लापदायक होता है इसे गरिन टी के साथ उबालकर बनाई गई चाय का शेवन गठिया को ठीक करने में मदद करता है नमबर तीन, कच्चा पपीता आपका वजन कम करने में बेहद मददगार साबित हो सकता है जी हाँ, इसका नियमित सेवंतेजी से फैट बर्ण करने में सायक है जिससे आपका वजन जल्दी कम होता है नमबर चार, डाइबर्टीज के लिए भी कच्चे पपीते के फायदे कुछ कम नहीं है यह खून में शुगर की मातरा को कंट्रोल करने में मदद करता है और आपकी डाइबर्टीज कंट्रोल में रहती है नमबर पांच, इसका एक बेहतरिट फायदा यह भी है कि यह यूरिन इंफेक्शन से बचाओ और उसे टीप करने में बेहत फायदे मंद है इसका नियमित इस्तेवाल आपको कभी यह समश्या नहीं होने देगा नमबर च्छे, पीलिया हो या फिर लिवर संबंदी अन्य कोई समश्या कच्चे पपीते का सेवन आपको गजब का फायदा पहुंचाता है नमबर साथ, और तो और विटामिन E, C और A के साथ ही एंटी ओक्सिडेंट, फाइटो न्यूट्रियेंट्स और इसमें मोजूद अन्य पोशक्तत्व कैंसर से बचाव के साथ ही आपकी रोग पर्ति रोधक चंता में भी इजापा करते हैं नमबर आठ, गाव जल्दी ठीक होते हैं कच्चे पपीते में बरपूर मात्रा में प्रोटिन एंजाइम पाय जाते हैं गाव के लिए फल में डी सलाइंग गुण होते हैं जो गाव को जल्दी बढ़ते हैं इसके अलावा कच्चे पपीते में मैगनिसियम, पोटेसियम, विटामिन A, C, E और B जैसे जरूरी पोशक्तत्तों होते हैं जिनका उपीयोग स्किन की विबिन प्रिश्थितियों के इलाज और सूजन को कम करने के लिए किया जा सकता है गावो के उपचार में सायता के लिए इस कच्चे पल का उपीयोग सामयिक अलसर ड्रेसिंग के रूप में किया जाता है आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं ऐसी स्वास्त्यवर्दक जानकारी की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेर करना ना भूलें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दन्यवाद सबस्त रहो और मस्त रहो